हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने लीगल चैनल में। मैं हूं advocate sunny sharma. लेकिन दोस्तों है तो ये लीगल चैनल, इसमें मैक्सिमम तो मैं आपको लीगल इन्फॉर्मेशन ही देता हूं, लेकिन कुछ वीडियो ऐसे होते हैं जिन पे मैं आपको कुछ प्रैक्टिकल इन्फॉर्मेशन भी देता हूं कि भाई अगर आप इन चीज़ों को फॉलो करेंगे तो आप इन चीज़ों से वैसे ही बच सकते हैं, आपको लीगल की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। मेरे हिसाब से वो इन्फॉर्मेशन ज़्यादा अच्छी होती हैं, क्योंकि लीगल तो केवल आदमी तभी देखेगा जब वो लीगल में इन्वॉल्व है, लेकिन वो लीगल में इन्वॉल्व ना ही हो और बाहर के बाहर आ जाए या फिर स्मूथली बाहर आ जाए, ये चीज़ें हर एक व्यक्ति को देखनी चाहिए, समझनी चाहिए, इंप्लीमेंट करना चाहिए। देखिए इस जीवन में ना अनेकों प्रलोभन आपके सामने आते हैं। अब इस प्रलोभन में आप फंसते हो या नहीं ये आपके ऊपर, और इन प्रलोभनों में फंसने की वजह से भी कई सारे केसेज होते हैं। फॉर एग्जाम्पल, आप लुक वाइज स्मार्ट हो या नहीं भी हो, पैसे से स्मार्ट हो, आपके पास पैसा ज़्यादा है, तो आप देखेंगे कि यदि आप लड़के हैं तो कई सारे लोग आपकी तरफ अट्रैक्ट होंगे, कई सारी लड़कियां आपकी तरफ अट्रैक्ट होंगी due to your face, due to your expression, due to your money, बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं। सेम यही चीज़ लड़की के साथ भी है, लड़की खूबसूरत है, अच्छी है, तो बहुत सारे लड़के उसकी तरफ से अट्रैक्ट होंगे, सब चीज़ ठीक है। लेकिन आपकी शादी हो चुकी है, आप अभी भी इन्हीं प्रलोभनों में फंसे हुए हो, यानी कि अगर कोई लड़की आई आपको कोई ऐतराज़ नहीं है, ये आपकी गलती है पूरे तरीके से। अगर आप शादी कर रहे हो, इसके बाद आपको ध्यान रखना है कि भैया अपने मन को काबू में रखना है, ये फालतू के प्रलोभन में नहीं फंसना। अगर ऐसे गलत काम हम करेंगे तो फिर हम फंसेंगे। कई बार बहुत मामले आते हैं, पत्नी मैसेज करती है, सर जो मेरा पति है उसको एक लड़की ने फंसा दिया 376 में, अब आपका पति इतना शरीफ तो है नहीं, यानी उसने कुछ किया होगा तभी तो उसने 376 डाला है ना, ये ऐसे हवा में डाल दिया। बहुत सारे मामले होते हैं। अब जब आपकी marriage हो गई थी, चाहे उस लड़की ने सहमति से ही संबंध बनाए, आपने क्यों उसके साथ संबंध बनाए जब आपका बच्चा भी है, तो ये तो आपकी गलती है। तो आपको फंसाने के लिए इस दुनिया के अंदर बहुत सारे प्रलोभन हैं, आपके ऊपर है कि आप उन प्रलोभनों में फंसें या ना फंसें। ऐसे लड़कियां भी बहुत सारे हमारे पास ऐसे केस आते हैं जब हम चैटिंग देखते हैं wife की, कि wife की चैटिंग किसी अन्य बंदे के साथ है और ऐसी चैटिंग है कि जिसको मैं एक्सप्लेन नहीं कर सकता और उसे आप चैटिंग कहेंगे भी नहीं, कुछ और ही है। तो इतनी गंदगी आपने फैला रखी है अगर, तो फिर आप सोचिए कि आप कहाँ स्टैंड करते हैं। इसका मतलब तो वही हो गया ना कि जो प्रलोभन है हम उसमें फंस रहे हैं। जब भी कोई डिस्प्यूट्स होते हैं ना, उसके पीछे कोई रीज़न होते हैं, उसके पीछे कोई कारण होते हैं, और ये कारण दोनों पार्टनर में से कोई एक पार्टनर जनरेट करता है, और कई बार तो दोनों ही पार्टनर जनरेट करते हैं। एक ने एक बोला, दूसरे ने दूसरा बोला, एक ने एक जूता मारा, दूसरे ने दोनों जूते मार दिए। ऐसे में क्या होगा? तो फिर डिस्प्यूट्स ही बढ़ेंगे ना। एक आदमी भी अगर समझदार है थोड़ा सा तो बहुत हद तक चीज़ें सही हो जाती हैं, लेकिन अगर दोनों आदमी समझदार हैं तो सभी चीज़ें अच्छे तरीके से चलती हैं। लड़ाई झगड़ा होना कोई बुरी बात नहीं, लेकिन बुरी बात है जब आप चीटिंग पे उतारू हो जाते हैं, जब आप कुछ पैसे के लिए किसी और तरफ अट्रैक्ट हो जाते हैं। बहुत से मैंने ऐसे मैसेजेस देखे wife के कि वो कहती है कि मेरा husband अच्छा नहीं है, यानी कि लुक वाइज अच्छा नहीं है, और वो दूसरे के साथ, मतलब ये कोई बात हुई क्या? ये जो दिल होता है ना, ये देखना चाहिए। ये जिसका अच्छा होगा उसके साथ आप हमेशा खुश रह सकेंगे। एक लड़की थी, मैं आपको अपना पर्सनल एक्सपीरियंस बता रहा हूँ। उसकी जब शादी हुई तो मेरे को ये कहा गया कि भाई इसकी जहाँ शादी हो रही है वो लोग इतने रिच हैं कि ये लड़की हमेशा खुश रहेगी। और उससे पहले भी उस लड़की के कई रिश्ते हुए जो कि टूट गए किसी वजह से, या उसने मना कर दिया कि नहीं मुझे यह नहीं करना, पसंद नहीं है।
तो उस लड़की ने वहाँ पे शादी कर ली। अब मेरे माइंड में था यार ये कैसी बात कर रहे हैं, अगर पैसे से आदमी खुश रह सकता तो बात ही क्या थी। हालांकि ऑब्वियसली शादी का माहौल होता है तो हम ये सब बोल नहीं सकते, लेकिन मन में फीलिंग आई कि ये मतलब किस चीज़, एक ही चीज़ पे तोल रहे हैं कि पैसा बहुत है उन पे तो हमारी बेटी खुश रहेगी। खैर ठीक है, सब चीज़ हो गई, शादी हो गई। शादी होने का बहुत समय गुजर गया और गुजरने के बाद वो जो लड़की थी उसको टॉर्चर किए जाने लगा। जो उसके परिवार वाले थे, ससुराल वाले थे, वो अलग अलग भिन्न भिन्न प्रकार से उसको टॉर्चर करते थे। पैसे की कोई कमी नहीं, करोड़ों रुपया, लेकिन उस लड़की की बेसिक नेसेसिटी भी पूरी नहीं की जाती थी। यहाँ तक कि फ्रूट और सब्जी तक लाने को उसको पैसे नहीं दिए जाते थे। ऐसी परिस्थिति उत्पन्न हो गई और फाइनली उस लड़की को सब कुछ छोड़ के, वो इतना रिच परिवार छोड़ करके वापस अपने पेरेंटल होम आना पड़ा। तो क्या ये खुशियों की गारंटी है कि सामने वाला रिच है? इसीलिए कहता हूँ दिल देखना चाहिए, जिसका दिल अच्छा है उसके साथ आप पूरे जीवन खुश रहोगे। जो लुकवाई से अच्छा है या पैसे से अच्छा है उसके साथ आप खुश नहीं रह सकते। या तो उसका दिल भी अच्छा है तो तो रह सकते हो, पैसा भी है या फिर स्मार्ट भी है और दिल भी अच्छा है, तब तो कोई दिक्कत नहीं। लेकिन दिल बुरा है ना तो फिर इन सब चीज़ों से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और कोई अगर लुकवाई से स्मार्ट नहीं भी है, किसी की हाइट छोटी भी है, किसी का डार्क कॉम्प्लेक्शन भी है, क्या फ़र्क पड़ता है? और उसका दिल अच्छा है ना तो वो आपको हमेशा खुश रखेगा। अब आप ये डिसाइड करो कि आपको क्या चाहिए। चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलता हूँ। तब तक के लिए good bye and thank you for watching. Take care.